मोदी जी, आप छह मई को पहली बार चुनावी दौरे में उड़ीसा आए थे, बरहामपुर। उस दिन आप डेट का अनाउंस कर दिए, जबकि चुनाव शुरू नहीं हुआ था। आपने बोला था कि चार जून को बीजेडी जा रही है, छः को मुख्यमंत्री का चयन होगा, दस को दस जून को आपने न्योता दे दिया सबको आने के लिए, ओथ टेकिंग के लिए। इतने श्योर होके मोदी जी उस टाइम में कैसे बोले?
एक तो मेरा राजनीति का लंबा अनुभव है, संगठन का भी अनुभव है, चुनाव लड़ाने का भी अनुभव है, चुनाव लड़ने का भी अनुभव है। देश भर में कैंपेन ऑर्गेनाइज भी किए हैं मैंने और कैंपेन किए भी हैं, और मैं जनता से जुड़ा हुआ इंसान हूँ। कोई रिमोट व्यवस्था से चलने वाला मैं व्यक्ति नहीं हूँ। खुद जाता हूँ, खुद मैदान में रहता हूँ, मिलता हूँ। मैं पिछले कई दिनों से देख रहा हूँ कि उड़ीसा कुछ तलाश में है। उड़ीसा व्यवस्थाओं से ऊब चुका है। उड़ीसा को नयापन चाहिए, नई हवा चाहिए, नया नेतृत्व चाहिए। ये मैं लंबे अरसे से सदन में भी जो लोग मिलते थे उनसे बात करता था, तो यहाँ के कुछ पत्रकारों से कभी मिलना हुआ तो उनसे बात करता था, तो लेकिन उसे मैं सुनता था, मैं कोई उसको। लेकिन इस बार जब मैं चुनाव दौरे पर आए पहले दिन मैंने जब देखा, यानी इलेक्शन डिक्लेयर होने से पहले मैं सरकारी कार्यक्रमों के लिए मेरा यहाँ आना हुआ दो तीन जगह पे, तो वो चीज़ें मुझे साफ नज़र आने लगी कि लोग जो मुझे कहते थे उससे भी ज़्यादा है। और इसके कारण मुझे पहली सभा में मुझे लगा कि मुझे देश को, खास करके उड़ीसा को बताना चाहिए। अच्छा, मैं गुजरात में था तो वहाँ भी काफ़ी मात्रा में उड़ीसा के लोग रहते हैं। तो फिर मैंने बीच में हमारे लोगों को कहा था भाई ये अलग अलग ज़िले के लोग होंगे, ज़रा उनको पूछो क्या चल रहा है, क्योंकि उनके पास जानकारी रहती है। तो मेरी गुजरात की टीम ने भी मुझे रिपोर्ट दिया, यहाँ लोग जो है उनके मन में अंडर करंट ये है। और जब मेरा यहाँ के सरकारी कार्यक्रमों में आया तो दो भाग रहते थे, एक सरकारी कार्यक्रम करता था, बाद में मैं पब्लिक रैली करता था। तो मैं कन्विंस हो चुका था कि ये जनता मौके की तलाश में है। चुनाव सभा में मैंने देखा कि पूरी तरह लोग निर्णय कर चुके हैं। जब जनता ने ही निर्णय कर लिया है तो मेरा दायित्व बनता था कि मैं जब वोट मांगने का कोई कारण नहीं है, क्योंकि आपने वोट देना तय कर लिया है। तो हमारा कहा शपथ समारोह में आ जाइए।